महामृत्युंजय मंत्र श्रावण में करना चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र का जाप इसका धार्मिक और आध्यात्मिक और वैज्ञानिक महत्व भी है। शिव पुराण सहित कई ग्रंथों में महामृत्युंजय मंत्र के बारे में लिखा गया है। शिव को प्रसन्न करना है तो इस मंत्र का जाप सबसे अच्छा है। बीमारियां और हर तरह की मानसिक एवं शारीरिक परेशानियों को दूर करने के लिए हमें महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए। दोस्तों, ग्रंथों का मानना है कि अकाल मृत्यु में अगर आपकी मृत्यु होने वाली है, अकाल मृत्यु के योग तक इस मंत्र से टल जाते हैं। स्वर विज्ञान के हिसाब से देखा जाए तो महामृत्युंजय मंत्र के अक्षर का विशेष स्वर के साथ उच्चारण किया जाए तो इससे उत्पन्न होने वाली ध्वनि से शरीर में जो कंपन होता है उससे उच्च स्तरीय विद्युत प्रवाह होती है और वो हमारे शरीर की नाड़ियों को शुद्ध करने में मदद करती है। आइए दोस्तों, हम आपको महामृत्युंजय मंत्र एक बार पढ़ के बताते हैं। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधि पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्युर्मुक्षीय मामृताम। इस मंत्र का जाप हमें प्रातः काल उठकर करना चाहिए। इसके पीछे सिर्फ धर्म ही नहीं है, पूरा स्वर सिद्धांत है। इसे संगीत का विज्ञान भी कहा जाता है। महामृत्युंजय मंत्र की शुरुआत ओम से होती है। लंबे स्वर और गहरी सांस के साथ ओम का उच्चारण किया जाता है। इससे शरीर में मौजूद सूर्य और चंद्र नाड़ियों में कंपन होता है। हमारे शरीर में मौजूद सप्त चक्रों में ऊर्जा का संचार होता है, जिसका असर मंत्र पढ़ने वालों के साथ मंत्र सुनने वालों के शरीर पर भी होता है। इस चक्रों में कंपन से शरीर में शक्ति आती है और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। इस तरह स्वर और सांस के तालमेल के साथ जाप करने पर बीमारियों से जल्दी से जल्दी मुक्ति मिलती है। महामृत्युंजय मंत्र के हर अक्षर का विशेष महत्व, विशेष अर्थ है। प्रत्येक अक्षर के उच्चारण में अलग-अलग तरह की ध्वनि निकलती है तथा शरीर के विशेष अंगों और नाड़ियों में खास तरह का कंपन पैदा करती है। इस कंपन के साथ शरीर में उच्च स्तरीय विद्युत प्रवाह होती है। इस विद्युत प्रवाह के साथ निकलने वाली तरंगें वातावरण एवं आकाशीय तरंगों से जुड़कर मानसिक और शारीरिक ऊर्जा प्राप्त कर प्रदान करती हैं। महामृत्युंजय मंत्र के अनुष्ठान का उपयोग देवताओं द्वारा मारे गए राक्षस को जीवित करने के लिए किया गया था, इसलिए इसे संजीवनी मंत्र के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, वीडियो को।